आज की इस वीडियो में हम आपको घर पर ही बहुत ही सुन्दर गमले बनाना सिखाएंगे दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मार्केट में गमले काफी कौश्टली मिलते हैं एक गमले की कीमत कम से कम 60 से 100 रुपय तक होती है इसलिए आज हम आपको घर पर सीमेंट से गमले बनाना बता रहे हैं जिसे आप बहुत ही आसानी से बना पाएंगे दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं हमने यहां एक प्लास्टिक की बाल्टी ली है और अब इसमें हम लगभग आधा कप मोवे लॉयल लेंगे इसे इस बाल्टी में चारों तरफ से बहुत अच्छी तरीके से लगा देना है और जो बाल्टी है इसके नीचे के तल पर भी इसे लगा लेंगे अच्छा होगा कि आप एक गलप्स ले लें लेकिन एक बात का ध्यान रखें, मौरंग सिमेंट का पांच गुना होना चाहिए इसका मतलब है आप पांच एक का मसाला तयार कर लीजिए ये देखी जिसे वीडियो में हो रहा है, इसको मैंने फॉर्वर्ड कर दिया है ये देखिए तयार है आपका ये मसाला, अब इस मसाले से आपको गंला बनाना है दोस्तों अब एक छोटी सिम्बग में जैसा कि आप देख रहे हैं सिमेंट का घोल तयार करना है घोल जदा पतला या मूटा नहीं होना चाहिए अब बाल्टी में इसे घोल को मतलब ये जो घोल है देखिए मैंने इसमें डाल दिया है बाल्टी में और चारो तरफ घुमा घुमा कर इसका फैलाओ करना है बाल्टी में लेकिन ध्यान रहे दोस्तों इससे पहले आपको जब आपने ओयल लगाया था उसके बाद थोड़े से सिमेंट का छिड़काओ कर दें इस बाल्टी के चारो तरफ ताकि जो घोल है वो इस बाल्टी में अच्छे से चिपक जाए चारो तरफ अच्छे से चिपक जाए और ये घोल डालने के बाद आपके जो घड़े हैं वो काफी चिकने और बाहर से बहुत ही सुन्दर नजर आएंगे ये देखिए इसको अच्छे से देखिए लगाया जा रहा है इस बाल्टी में घुमा घुमा कर इसको आप लगाईएगा ये देखिए जिस भी साइस के आपको गमले बनाने हैं आप उसी साइस का बाल्टी ले सकते हैं उसी साइस की बाल्टी लीजे और इस बाल्टी के बीच में देखिए आपको छेद नजर आ रहा है तो आप छेद भी कर सकते हैं जिससे एयर गमले में आती रहे तो ये देखिए दोस्तो जो मसाला हमने तयार किया था पांच एक का उसे इस बाल्टी में देखिए हम डाल रहे हैं और चारो तरफ उसको शेप देंगे जैसे गमले का शेप होता है उस शेप में इसको हम लोग लगाएंगे देखिए किस तरह से पूरा वीडियो में आप दे देखिए हम लोग डाल के और इसे गमले का शेप देंगे जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं और वीडियो जादा लंबी हो जाती इसलिए इसे फॉरवर्ड करके आपको दिखा रहे हैं और एक बात आपको बताना चाहेंगे कि ये काम करने से पहले आप गमला बनाने लेब दे रहे हैं उपर से काफी सुन्दा लगेगा ये बनने के बाद और इसको इस तरह से बनाने के बाद आप दो घंटे के लिए सौरी दो दिन के लिए इसे छोड़ दीजे उसके बाद ये गमला आसानी से निकल आएगा और ये देखित तयार है गमला बस अभी से दो दिन के लिए सूखने दीजे तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स फॉर वाचिंग